नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके channel one nation one exam पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग आज 9 नवंबर के हुए प्रश्न पत्र को हल करेंगे, जो U P D L Ed fourth semester का पेपर वन है, आरंभिक स्तर पर भाषा एवं गणित के पठन लेखन क्षमता का विकास। तो देखते हैं सबसे पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिसमें है आपका कक्षा त्र ज्ञा व्यंजन है। तो दोस्तों, यह संयुक्त व्यंजन होते हैं। अब हम देखते हैं दूसरा प्रश्न जो कह रहा है, जिन शब्दों से काम का होना या काम का करना प्रकट होता है उन्हें कहते हैं। तो दोस्तों, उन्हें हम क्रिया कहते हैं, जिससे काम के होने या प्रकट होने का बोध होता है। तीसरा प्रश्न है, जिन शब्दों के अर्थ समान होते हैं उन्हें कहते हैं, तो उन्हें पर्यायवाची शब्द कहते हैं। अगला प्रश्न है, मुखाकृति के आधार पर स्वरों का वर्गीकृत वर्गीकरण है। तो दोस्तों, वह अग्र स्वर भी है, संवृत स्वर भी है और पश्च पश्च स्वर भी है। तो आपका ये सभी जो है ऑप्शन वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, वे संख्याएँ जो दो से पूर्ण रूप से विभाजित नहीं होती हैं, यानी जैसे कि तीन, पाँच, यानी वे संख्याएँ जो दो से कटती नहीं है, दो के पहाड़े में नहीं आती है, उन्हें हम विषम संख्या कहते हैं, जो ऑप्शन ए में दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, एक परिमेय संख्या को किस रूप से व्यक्त किया जाता है? तो दोस्तों, परिमेय संख्या का मतलब होता है वह संख्या जो p बटे क्यू के रूप में प्रदर्शित की जा सके, वो परिमेय संख्या होती है, यानी ऑप्शन टू यानी बी। शून्य की खोज कहाँ हुई थी? तो दोस्तों, शून्य की खोज भारत में हुई थी, तो आपका ऑप्शन फोर्थ है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, 990 में 9 का स्थानीय मान है। तो दोस्तों, यहाँ जो दहाई पे है उसका स्थानीय मान 90 हो जाएगा और जो सैकड़े पे है उसका स्थानीय मान 900 हो जाएगा, ठीक है। जबकि आपका ऑप्शन में 10 और 100 है तो आपका उत्तर कोई नहीं हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, आंचल में है दूध और आँखों में पानी, यह कथन है दोस्तों मैथिली शरण गुप्त का। अगला प्रश्न देखते हैं, एक से नौ तक की संख्याओं का ज्ञान छोटे छात्रों को किन माध्यम से कराया जाना चाहिए? तो दोस्तों, खेल में भी कराना चाहिए, मूर्त यानी वास्तविक वस्तुओं को दिखाकर कराना चाहिए कि यह पेंसिल है, कितनी है, तो एक है, इस प्रकार से, और कविता द्वारा भी कराना चाहिए, तो उपयुक्त सभी उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से दंत व्यंजन है, तो दोस्तों वह है आपके चारों ऑप्शन में न, जो ऑप्शन फोर्थ है। अगला प्रश्न है, सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या, तो वह होती है दो, जो सम संख्या भी है और साथ ही साथ अभाज्य संख्या भी है। बाईस गुणे चौंतीस का गुणनफल होगा दोस्तों सात सौ अड़तालीस। अगला प्रश्न है, गणित की मूल संक्रियाएं होती हैं, तो वह चार होती हैं, जोड़ घटाना और गुणा भाग, यानी ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, त वर्ग का उच्चारण स्थान है, तो वह है दोस्तों दंत। तो यहाँ पे आपके सारे ऑब्जेक्टिव कंप्लीट होते हैं। अगली वीडियो में हम अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे। तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।